जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए percentage का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूं और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने के पहले आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। और अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। तो चलिए देखते हैं क्या है प्रश्न। तो पहला प्रश्न है आपका, देखिए एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, जीतने वाले उम्मीदवार को कुल मतों का पैंसठ परसेंट मत प्राप्त हुआ और वह 900 मतों से विजयी हुआ। ज्ञात कीजिए मतदाता सूची में कितने मतदाताओं का नाम दर्ज है। चलिए अब देखिए इस तरह का प्रश्न आपका बहुत जल्द 10 सेकंड में बन जाएगा दोस्तों। आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए, ठीक है। अब बोल रहा है जीतने वाले उम्मीदवार को पैंसठ परसेंट मत प्राप्त हुआ, तो जीत जीत जो हुई है उसे पैंसठ परसेंट प्राप्त हुआ, ठीक है। कुल मत जब भी percentage की बात की होती है तो सौ परसेंट में होता है दोस्तों, ठीक है। जीत हार जो भी हो वो सारा का सारा सौ परसेंट में होता है। तो जीतने वाले को परसेंट पैंसठ परसेंट मिला, तो हारने वाले को कितना मिलेगा? हारने वाले को तो पैंतीस परसेंट मिलेगा। सौ परसेंट हो गया ना दोस्तों, अगर दोनों को जोड़िएगा तो सौ परसेंट हो जाएगा। अब बोल रहा है पैंसठ परसेंट प्राप्त हुआ और वह नौ सौ मतों से विजयी हुआ, तो ज्ञात कीजिए मतदाता सूची में कितने मतदाताओं का दाताओं का नाम दर्ज है। अब देखिए जब भी इस तरह का बात करें, ठीक है, तो ये अंतर का बात कर रहा है, जिसको पैंतीस परसेंट मिला था हारने वाले को और जीतने वाले को पैंसठ परसेंट, तो पैंसठ परसेंट मत ला करके वो नौ सौ पैंसठ परसेंट मत ला करके नौ सौ मतों से विजयी हुआ, तो कितना लाया, तो कितना अधिक लाया, इससे हारने वाले से कितना अधिक लाया, तो अंतर का बात कर रहा है। तो अंतर बराबर कितना हो जाएगा, पैंतीस में पैंसठ घटा देंगे तो तीस परसेंट आएगा। हारने वाले को पैंतीस परसेंट, जीतने वाले को पैंसठ परसेंट, लेकिन ये पैंसठ परसेंट ला करके नौ सौ मतों से विजयी हुआ, तो इससे कितना लाया ज़्यादा, तो तीस परसेंट लाया, और तीस परसेंट बराबर नौ सौ, ठीक है। अब देखिए तीस परसेंट बराबर नौ सौ मत, तो सौ परसेंट बराबर।
तो नौ सौ गुने एक सौ बटा तीस। अब काटिए इसको, तीस दिया नब्बे और एक जीरो, यानी कितना आ गया, एक सौ को तीस से गुना कर दीजिए तो तीन हजार। तो कितने मतदाताओं का नाम दर्ज था दोस्तों? तो तीन हजार मतदाताओं का नाम दर्ज था। चलिए, मुझे उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आ गई होगी। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है आपका, एक मिनट दोस्तों थोड़ा सा, चलिए दूसरा प्रश्न आपका, देखिए चुनाव आपका क्लियर कर दूंगा मैं, ठीक है। इस तरह का प्रश्न जब भी आएगा आपका तो एकदम आसानी से बनेगा, लेकिन आप लोग बस वीडियो को शेयर करते रहिए दोस्तों, बस यही मैं कहूँगा आप लोग से कि आप लोग वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट को, जितने भी छात्र पढ़ रहे हैं, जो भी आपके कंसल्ट में है, उन लोग को फ़ायदा हो। देखिए बोला दूसरा प्रश्न, किसी चुनाव में ए और बी दो प्रत्याशी थे। ए ने कुल मतों का 45% प्राप्त किया, परंतु 1000 मतों से वह चुनाव हार गया। कुल मतदाताओं की संख्या ज्ञात कीजिए। अब क्या हुआ, चुनाव वो हार गया। तो देखिए एकदम सिंपल है दोस्तों, कुछ भी नहीं है। जब भी बात होता है percentage का तो 100 में बात होता है, बस इतना आपको याद रखना है। ए ने कुल मतों का 45% प्राप्त किया, ए का मत बराबर 45%, ठीक है। तो बी को मत कितना मिला, बी को मत 55%, दोनों जोड़ने से हो जाएगा 100% दोस्तों। अब बोल रहा है कि 45% मत प्राप्त किया, परंतु वह 1000 मतों से चुनाव हार गया। तो ए को मिला 45% और बी को मिला 55%, तो कितना ये ए जो है कितना कम लाया, तो अंतर का बात कर रहा है। तो अंतर बराबर, अब इसको आप घटा दीजिए तो कितना आ जाएगा दोस्तों, तो 10%। अंतर कितना हो जा रहा है, तो 10%। और इस 10% बराबर ये 10% और ले आता ना तो बराबर हो जाता, तो इस 10% बराबर 1000 मत, तो 100% बराबर, अब 1000 लिख करके गुने 100 बटा दस, ये जीरो ये जीरो, अब इसको गुना कर दीजिए, कितना आएगा, 10,000 आएगा।
दस हज़ार। तो इसका सही आंसर क्या आ गया? तो दस हज़ार। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गई होगी। बस कुछ भी नहीं दोस्तों, बस आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए। आप लोग को इतना अच्छा मैं मैथ करवा दूंगा कि आप लोग सारे एग्जाम क्रैक कीजिएगा। लेकिन आप लोग हमेशा चैनल पे बने रहिए तभी हो पाएगा। अगर भागिएगा तो कोई फ़ायदा नहीं होगा दोस्तों। ना तो यूट्यूब पर एक से एक वीडियो है, देखने में बहुत मज़ा आएगा। ठीक है, लेकिन आप लोग ऐसा मत कीजिए, आप लोग पढ़िए, जॉब लेना है दोस्तों। चलिए तीसरे प्रश्न को देखते हैं। तीसरा प्रश्न आपका, एक चुनाव में तीन उम्मीदवार ने भाग लिया, जीतने वाले उम्मीदवार को 45% मत मिला तथा तीसरे स्थान पर रहने वाले उम्मीदवार को 25% मत मिला। यदि दूसरे स्थान पर रहने वाला उम्मीदवार 4500 मतों से चुनाव हार गया तो कुल कितने मतदाताओं ने मतदान किया? चलिए, प्रश्न तो देख करके लंबा इतना है, आदमी एग्जाम में छोड़ के चला आएगा, लेकिन आपको छोड़ना नहीं है, आप छोड़ के नहीं आइएगा दोस्तों, आपको करके आना है। ठीक है, तो तीन उम्मीदवार थे। ठीक है, अब मान लेते हैं ए, बी और सी, तीन ठो था। अब बोला जीतने वाले उम्मीदवार को 45%, ये जीत वाला है, जीतने वाले को, जीतने वाले को 45% मिला। एकदम ध्यान से समझिए दोस्तों, एकदम ध्यान से देखिए, जीतने वाले को 45% मिला, ठीक है, और बोल रहा है मत मिला तथा तीसरे स्थान पर रहने वाले उम्मीदवार को 25%, तीसरे स्थान पर रहने वाले को 25%, तो तीसरे स्थान पर यह है, इसको 25% मिला। अब जब भी बात होता है तो परसेंट में 100% का बात होता है, और जब इसको 25% इसको 45%, तो 45 और 25 कितना हो जाता है, तो पाँच पाँच दस, चार दो छः, सत्तर परसेंट। जब 70% मिला तो 100 में घटाएंगे तो इसको कितना मिलेगा, 30%। अब क्लियर हो गया यहाँ तक दोस्तों आप लोगों का, ठीक है। एक मिनट दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, अब क्या है, कुछ लोग बीच बीच में आकर के डिस्टर्ब कर देता है दोस्तों। जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो कुछ लोग तो काम पड़ जाता है और बस थोड़ा सा डिस्टर्ब कर देता है, मैं भी डिस्टर्ब हो जाता हूँ। तो जीतने वाले को 45%, तीसरे स्थान पर रहने वाले को 25%, ठीक है। तो तीन व्यक्ति था, अब बी को तो कितना हो गया, तो 30%। यहाँ तक तो आप लोग का क्लियर हो गया। अब बोल रहा है कि यदि दूसरे स्थान पर रहने वाले उम्मीदवार को 4500 मतों से चुनाव हार गया तो कुल कितने मतदाताओं ने मतदान किया, ठीक है। अब इस तरह के प्रश्न में आपको कुछ भी नहीं करना है।
दूसरे स्थान और ये जीतने वाले, अब इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो अब इसका अंतर निकालिए। ये बोल रहा है दूसरे स्थान पर रहने वाला उम्मीदवार 4500 मतों से चुनाव हार गया, तो किससे हार गया? ये जीतने वाले से हार गया, ठीक है। तो जीता था ये नहीं जीता था, तो अंतर निकालिए, अंतर बराबर कितना आ जाएगा? पंद्रह परसेंट, क्योंकि इसका तो ये चुनाव लड़ रहा है और ये चुनाव लड़ा, ये तो हार गया और निकल गया भाई, कुछ वोट लाया और निकल गया, तो इसका तो टक्कर इस ए से है। तो ये तीस परसेंट लाया था, ये पैंतालीस परसेंट लाया, तो बी कितने मतों से हारा? तो पंद्रह परसेंट मतों से हारा, ठीक है। और बोला कि यदि दूसरे स्थान पर रहने वाला उम्मीदवार पैंतालीस सौ मतों से चुनाव हार गया, तो इस पंद्रह परसेंट बराबर, देखिए आप, इस पंद्रह परसेंट बराबर पैंतालीस सौ, ठीक है। तो सौ परसेंट बराबर पैंतालीस सौ गुने सौ बटा ये पंद्रह लिखिए। अब हम एक में और सौ में करके नहीं बता रहे दोस्तों, यहाँ एक में नहीं बता रहे, हम शॉर्ट में बताते हैं आप लोग को, ठीक है। अब इसको कटाई काटिए, पंद्रह तिया पैंतालीस और दो जीरो, अब तीन सौ को एक सौ से गुना कीजिएगा तो कितना आ जाएगा? तो चार जीरो, ठीक है, एक आए जहाँ सैकड़ा हजार दस हजार तीस हजार। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो तीस हजार। तो कुल कितने मतदाताओं ने मतदान किया? तो तीस हजार मतदाताओं ने मतदान किया। चलिए समझ में आ गया होगा दोस्तों, बस इससे हमको कोई मतलब नहीं, ये तीसरे नंबर से कोई मतलब नहीं है। ये जीतने वाला पैंतालीस परसेंट लाया और हारने वाला जो है सो तीस परसेंट लाया, और इसका तीसरा तो कोई काम ही नहीं है, ये तो निकल गया, यूं ही निकल गया, कुछ वोट बर्बाद कर दिया ये, ठीक है, बस इतना ही समझिए, ठीक है। तो इन लोग दोनों में टक्कर था, तो अंतर पंद्रह परसेंट, तो पंद्रह परसेंट बराबर पैंतालीस सौ, तो सौ परसेंट बराबर, सिंपल है। अब क्वेश्चन इतना लंबा दे करके आप लोग एग्जाम में भागिएगा नहीं, छोड़िएगा नहीं दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चौथे प्रश्न को देखते हैं। एक मिनट दोस्तों, चलिए चौथा प्रश्न है आपका, एक चुनाव में बीस परसेंट मत अवैध घोषित किए गए। करीम और रावत को दो उम्मीदवार थे, रावत वैध मतों का 40 परसेंट मत प्राप्त किया और 16 मतों से पराजित हो गया, यानी हार गया। तो ज्ञात कीजिए कितने मतदाताओं ने अपने मतों का प्रयोग किया। देखिए सेम क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिफरेंस है, कुछ भी नहीं है दोस्त, प्रश्न में कुछ भी एकदम नहीं है दोस्तों। आप लोग वीडियो देखिए, आप लोग का मैथ इतना मजबूत कर दूंगा मैं, ठीक है। लेकिन आप लोग को बोला था मैं टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए, टेलीग्राम अगर आप लोग ज्वाइन कर लेते हैं तो थोड़ा सा वहाँ पर कुछ अलग ही बात होगी।
चलिए तो अब टेलीग्राम का लिंक मैं डाल दूंगा, आप लोग जो है ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। अब बोला एक चुनाव बीस परसेंट मत अवैध घोषित किया गया, तो कुल मत कितना होता है? कुल मत सौ परसेंट होता है। अब बीस परसेंट मत अवैध, अवैध बराबर बीस परसेंट, तो वैध मत कितना है? तो अस्सी परसेंट। इतना तो आप लोग को समझ में आ गया कि सौ परसेंट कुल था और बीस परसेंट मत अवैध हो गया और बर्बाद हो गया, समझ जाइए, तो कितना अस्सी परसेंट बचता, ठीक है। इतना तो आप लोग को समझ में आ गया। अब बोल रहा है कि करीम और रावत दो उम्मीदवार थे, रावत वैध मतों का चालीस परसेंट मत प्राप्त किया। रावत जो है चालीस परसेंट वैध मतों का, तो वैध मत कितना? अस्सी, तो अस्सी का चालीस परसेंट, ठीक है, तो अस्सी का अस्सी परसेंट का चालीस परसेंट, तो अस्सी गुने चालीस, अब इसको गुना काट दीजिए, आठ चौके बत्तीस, कितना मत आया? तो बत्तीस मत आया, ठीक है। अब देखिए कुछ भी नहीं है, बत्तीस परसेंट, ठीक है। तो रावत, अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, रावत और करीम दो व्यक्ति हैं, तो रावत को जो है बत्तीस परसेंट मत मिला, रावत, रावत को बत्तीस परसेंट मत मिला, और जब बत्तीस परसेंट मिला और कुल वैध मत जो है सो अस्सी परसेंट है, तो अस्सी परसेंट में बत्तीस परसेंट इसको मिल गया, अस्सी में बत्तीस परसेंट कितना बच रहा है देखिए तो आठ, और यहाँ सात में तीन गया चार, तो अड़तालीस परसेंट, तो करीम को अड़तालीस परसेंट मत मिला, ठीक है। ये बीस परसेंट बर्बाद हो गया ना दोस्तों, तो अस्सी परसेंट पर ही काम होगा ना। अब बोल रहा है तो स-, ए, रावत वैध मत चालीस परसेंट मत प्राप्त किया और सोलह सौ मतों से पराजित हो गया। तो रावत जो है सो चालीस परसेंट मत प्राप्त करके सोलह सौ मतों से पराजित हो गया। तो रावत बत्तीस परसेंट लाया और करीम अड़तालीस परसेंट, बीस परसेंट तो यह बर्बाद हो गया था। तो अंतर निकालिए, अंतर बराबर कितना आ जाएगा? तो सोलह परसेंट। अब ध्यान दीजिए, इस सोलह परसेंट बराबर सोलह सौ मत, तो सौ परसेंट बराबर सोलह सौ गुने सोलह सौ, ठीक से लिख रहे हैं, सोलह सौ गुने सौ बटा सोलह। अब इसको काटिए, सोलह एक सौ आएगा और एक सौ के एक सौ से गुना कर देंगे तो दस हजार आ जाएगा।
ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या आया? तो कितना आया? तो दस हज़ार आया। तो कितने मतदाताओं ने अपने मतों का प्रयोग किया? तो दस हज़ार मतदाताओं ने अपने मतों का प्रयोग किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और पांचवें प्रश्न को देखते हैं। आप लोग चैनल पर बने रहिए दोस्तों, ठीक है, और अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ कुछ और बात हो जाएगी, ठीक है। अब पांचवें प्रश्न को देखते हैं हम लोग। पांचवा प्रश्न क्या कर रहा है, देखिए, एक चुनाव में दो उम्मीदवार हैं, एक उम्मीदवार को इकहत्तर परसेंट मत मिलते हैं तथा वह सात सौ छप्पन मतों से चुनाव जीत गया जीत गया तो कुल मतों की संख्या कितनी है? मैं आप लोग को इतना स्लोली स्लोली समझाता हूँ, एकदम धीरे धीरे आप लोग को बताता हूँ दोस्तों, ताकि सारे कमजोर से कमजोर स्टूडेंट को समझ में आ जाए, ठीक है। मैं कोशिश यही करता हूँ कि एकदम स्लो स्लो समझाने का, एकदम धीरे धीरे समझाता हूँ ताकि आप लोग सभी को समझ में आ जाए। तो एक उम्मीदवार को इकहत्तर परसेंट मत मिलते हैं, तो कुल मत जो होता है जब भी होता है तो सौ परसेंट होता है, ठीक है। तो अरवा सात सौ मत, सात सौ छप्पन मतों से जीत गया, ठीक है। तो जीतने वाले को, जीतने वाले उम्मीदवार को कितना मिला? इकहत्तर परसेंट। तो हारने वाले उम्मीदवार को तो सौ परसेंट में इकहत्तर घटा देंगे हम, कितना आ जाएगा? तो उनतीस परसेंट आ जाएगा। तो हारने वाले को उनतीस परसेंट मिला। अब बोल रहा है कि इकहत्तर परसेंट मत मिलता है और वह सात सौ छप्पन मतों से जीत गया, तो जीत हार अंतर को बताता है। तो बस इसका देखिए, हारने वाले को उनतीस परसेंट और जीतने वाले को इकहत्तर परसेंट, तो अंतर बराबर, अंतर बराबर कितना आ जाएगा? ग्यारह में नौ गया तो दो और छः में दो गया तो चार, बयालीस परसेंट, ठीक है। अब इस बयालीस परसेंट बराबर ये सात सौ छप्पन मत है, सात सौ छप्पन मत, तो सौ परसेंट बराबर सात सौ छप्पन गुने सौ बटा बयालीस। अब काटिए, सात छक बयालीस, सात एकम सात और सती अट्ठी छप्पन। अब फिर कटेगा, देखिए छः, छः एकम छः, छः अठे अड़तालीस। अब एक सौ को अठारह से गुना कर दीजिएगा तो अठारह सौ मत हो जाएगा, ठीक है। तो जीत गया तो कुल मतों की संख्या कितना है? तो अठारह सौ है। चलिए समझ में आ गया होगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और जितना हो अधिक से अधिक शेयर कीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए दोस्तों।
अब देखिए छठे प्रश्न को देखिए आप लोग। छठा प्रश्न क्या रहा है आपका, किसी परीक्षा उत्तीर्ण होने के लिए 40% अंक लाना अनिवार्य है। एक विद्यार्थी को 32% अंक प्राप्त हुआ तथा 24 अंकों से फेल हो गया, तब परीक्षा में पूर्णांक कितना था? ठीक है, अब तो आप लोग का ये प्रश्न आसानी से बन जाएगा। उत्तीर्ण होने के लिए 40% चाहिए, अब यहाँ उत्तीर्ण चाहिए, लिखिए उत्तीर्ण होने के लिए 40% चाहिए, ठीक है, और एक विद्यार्थी को 32% अंक प्राप्त हुआ, कितना प्राप्त हुआ? तो 32% प्राप्त कितना हुआ दोस्तों? तो 32% प्राप्त हुआ। ठीक है, अब बोल रहा है कि 32% अंक प्राप्त हुआ और 24 अंकों से फेल हो गया। 40% उसको चाहिए था और लाया 32%, तो कितना कम लाया? अंतर का बात कर रहा है, तो अंतर बराबर 8%। ठीक है, यानी 8% कम लाया, इतना ही कम लाया दोस्तों। अब बोल रहा है 8% और लाता ना तो पास हो जाता, तो 8% बराबर 24 अंक। ठीक है, इसको 24 ठीक से कर रहे हैं थोड़ा सा, तो 100% बराबर 24 गुने 100 बटा 8, 8 तिया 24, तिया आ गया 300। ठीक है, तो परीक्षा का पूर्णांक कितना था? तो 300 अंकों का था। चलिए, मुझे उम्मीद है दोस्तों आप लोग को समझ में आ गई होगी, और आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों, अधिक से अधिक शेयर कीजिए और टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा आप लोग। ठीक है, thank you.